एक माफिया से पंगा लेने का और सरकार समर्थित जब माफिया हो तो नतीजा ये हुआ कि मुझे रिज़ाइन करने के बाद भी न कहीं अपनी आजीविका के लिए कोई नौकरी मिलती थी, कहीं ज्वाइन करूं तो फ़ोन चले जाते थे इनको, तो हटाना पड़ता था उन लोगों को। किराए का मकान ढूंढ रहा था, मेरे पास अपना मकान नहीं था तो वो भी नहीं मिलते थे। सामान रात में रखा तो सवेरे खाली करना पड़ता था, तो वो भी दौर देखा मैंने, क्योंकि बिना कोई नौकरी के आपको लोन नहीं मिलता, बैंक नहीं देता, पे स्लिप होती तभी मिलता है। और मैंने एकाएक सब छोड़ा था, कुछ भी नहीं था मेरे पास। तो ये विकट परिस्थिति थी उस समय, जान का खतरा अलग था, इन लोग की सरकार थी, हमारे जो सिक्योरिटी होनी चाहिए वो भी प्रॉपर नहीं होती थी। मुकदमे इतने मेरे ऊपर लाद दिए गए कि मुझे लाइसेंस भी, आर्म्स लाइसेंस आज तक नहीं मिला मुझे। अब भले ख़त्म हो गया, लेना चाहूँ तो ले सकता हूँ, लेकिन अब मैं जिस काम में कर रहा हूँ उसमें मुझे ज़रूरत नहीं लगती। पासपोर्ट मेरा नहीं बन पा रहा था, तो बहुत दुश्वारियाँ हुई। परिवार हमारा किस परिस्थिति में जिया वो मैं जानता हूँ।